अब देखना शुरू कर दिए हैं BPS NEWS और मैं हूं संतोष कुमार पार्थ। हिलसा अनुमंडल के टॉप टेन खबरों के साथ मैं हाजिर हूं।
अमनार खास गांव के पास सड़क किनारे तालाब में एक अज्ञात व्यक्ति का मिला शव। मंगलवार को एकंगरसराय थाना क्षेत्र के अमनार खास गांव के पास सड़क किनारे तालाब में एक अज्ञात व्यक्ति का शव मिला है। जानकारी मिलते ही एकंगरसराय थाना के थानाध्यक्ष अखिलेश कुमार झा दलबल के साथ में पहुंचे और सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए बिहार शरीफ सदर अस्पताल भेज दिया। मृतक के हाथ पर बीरू लिखा हुआ है। क्या कुछ करें एकंगरसराय थाना के थानाध्यक्ष अखिलेश कुमार झा, जरा सुनिए।
मैं थानाध्यक्ष एकंगरसराय आज सुबह करीब आठ बजे अमनार खास से सूचना प्राप्त हुई कि सड़क के साइड में तालाब में एक अज्ञात व्यक्ति का शव पड़ा हुआ है। इसके बाद सबको निकाला गया, सबकी पहचान नहीं हो पाई है। सबके फोटो को प्रिंट मीडिया एवं स्थानीय जनप्रतिनिधियों से संपर्क कर पहचान करने हेतु कोशिश की जा रही है। सबको पोस्टमार्टम हेतु बिहार शरीफ भेजा जा रहा है। विधि व्यवस्था सामान्य।
सुनते हैं दूसरी खबर।
मंगलवार को हिलसा अनुमंडल कार्यालय के सभागार में हिलसा के एसडीओ प्रवीण कुमार हिलसा अनुमंडल के विभिन्न प्रखंड के विकास मित्र को संबोधित करते हुए कहा कि 30 सितंबर तक सभी राशन लाभुकों का आधार सीडिंग हो जाना चाहिए। जिनका 30 सितंबर तक आधार सीडिंग नहीं हो पाएगा वह राशन कार्ड से वंचित रह पाएंगे, उन्हें राशन नहीं दिया जाएगा। वैसे में विशेष रूप से महादलित टोला में जागरूकता अभियान चलाने के लिए हिलसा के एसडीओ प्रवीण कुमार ने कहा कहा कि बहुत सारे ग्रामीण लोग ऐसे हैं जो कि आधार कार्ड नहीं बनाए हैं, वैसे में उन्हें आधार कार्ड बनाना है और आधार कार्ड के बनाने के लिए फिर जागरूक करना है।
सुनते हैं तीसरी खबर।
नरनौसा प्रखंड के तीनी लोदीपुर गांव में मंडल अध्यक्ष अभिषेक भारती के नेतृत्व में सदस्यता अभियान चलाया गया। सदस्यता अभियान में जिला मंत्री आशुतोष कुमार उपस्थित रहे। इस मौके पर जिला मंत्री आशुतोष कुमार ने कहा कि गांव के बूथ तक सदस्यता अभियान हम लोग बना रहे हैं ताकि पार्टी और भी मजबूत हो सके। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में देश विकास कर रहा है और हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है। वैसे में भाजपा को और भी मजबूत करने का हम लोग काम कर रहे हैं। इस मौके पर मंडल महामंत्री अभय नंदन पांडे ने कहा कि भाजपा राष्ट्रवादी पार्टी है।
सुनते हैं चौथी खबर।
मंगलवार को एकंगरसराय के राजद कार्यालय में विधायक राकेश कुमार रोशन ने जनता दरबार लगा लोगों की समस्या सुनने का काम किया। इस दौरान एकंगरसराय प्रखंड क्षेत्र के विभिन्न पंचायत से आए हुए लोगों की समस्या एक एक कर सुनने का काम किया है, जिसमें खास कर यह देखने को मिला है कि एकंगरसराय प्रखंड क्षेत्र के कई गांव में ऐसे हैं कि सरकार के द्वारा संचालित नल जल योजना है लेकिन बंद है, उसे सुचारू रूप से चालू करवाने हेतु आवेदन दिया है। वैसे में संबंधित पदाधिकारी को फोन के माध्यम से विधायक राकेश कुमार रोशन ने अवगत कराने का काम किया है। इसके अलावे भूमि सर्वेक्षण का काम हो रहा है, वैसे में रसीद न कटना, मोटेशन न होना, नली गली विवाद, पीसीसी ढलाई समेत अन्य समस्या भी आया है, जिससे समस्या का निदान करने के लिए उन्होंने भरपूर प्रयास करने का वादा दिया है। इस मौके पर राजद के प्रखंड अध्यक्ष बलिराम मिस्त्री, प्रखंड उपाध्यक्ष प्रमोद कुमार, शैलेश कुमार, जेपी जी, सुधीर जी, सरयुग प्रसाद, गौरी शंकर, मनोज, दिनेश प्रसाद, सीताराम समेत कई राजद के कार्यकर्ता भी मौके पर मौजूद थे।
सुनते हैं पांचवी खबर।
मंगलवार को करापसरा प्रखंड के बीडीओ विशाल आनंद ने जानकारी देते हुए बताया कि करापसरा प्रखंड क्षेत्र के राशन लाभुक जिनका आधार कार्ड राशन कार्ड से सीडिंग नहीं हुआ है, वह जल्द करा ले। उन्होंने बताया कि 30 सितंबर तक राशन लाभुक अपना आधार सीडिंग राशन कार्ड में करा ले। 30 सितंबर के बाद जिन राशन लाभुक का आधार सीडिंग नहीं होगा, उनका नाम राशन कार्ड से हटा दिया जाएगा।
सुनते हैं छठी खबर।
हिलसा अंचल के सीओ मोहम्मद इकबाल अहमद ने बताया कि हिलसा अधिवक्ता संघ, हिलसा अधिवक्ता लिपिक संघ, हिलसा व्यवहार न्यायालय, हिलसा कातिब संघ के आसपास जितने भी मुख्य सड़क पर फुटपाथी दुकानदार है, उनको दो बार नोटिस दिया गया है। 11 सितंबर तक अगर वह फुटपाथी दुकान हटा ले, नहीं तो 11 सितंबर को कानूनी कार्रवाई करते हुए उन सभी अतिक्रमणकारियों पर प्रशासन का बुलडोजर चलाया जाएगा और सामान को क्षतिग्रस्त कर दिया जाएगा।
सुनते हैं सातवीं खबर।
हिलसा के एक महिला का मोबाइल हुआ चोरी, हिलसा थाना में प्राथमिकी दर्ज करने के लिए दी आवेदन। हिलसा थाना क्षेत्र के वार्ड संख्या नौ के गबड़ापुर मोहल्ला के रामबच्चन रविदास के पत्नी मालती देवी के द्वारा हिलसा थाना में एक लिखित आवेदन दी गई है, जिसमें बताई है कि वह स्वास्थ्य विभाग में कार्यरत है और उनके पास सरकारी नंबर है और उनके मोबाइल में लगा हुआ था, जिससे वह उपस्थिति दर्ज करती है। वह अपने घर हिलसा शहर के गबड़ापुर मोहल्ला में आई हुई थी और टेंपू से वह पटना जा रहे थे। इस दौरान बैरून तल चोर के द्वारा मोबाइल चोरी कर लिया गया है। इस संबंध में हिलसा थाना में प्राथमिकी दर्ज करने के लिए आवेदन दी है। स्थानीय लोगों ने बताया कि हिलसा शहर के अंदर एक सप्ताह के अंदर दर्जनों मोबाइल चोरी की घटना सामने प्रकाश में आया है।
खो गया।
मेरा मोबाइल हिल से ऑटो से हम हमारी बहू जा रही थी ड्यूटी के लिए पटना और ऑटो से जा रही थी तो कहीं आगे बढ़ी तो मोबाइल के लिए वो देखी खोजी तो मोबाइल मिला नहीं वहीं से मोबाइल गायब।
हम्म। किस किस स्थान पे खो गया लगभग?
वो तो हिलसा से फतुहा के।
हिलसा से फतुहा फतुहा के बीच में।
सुनते हैं आठवीं खबर।
योगीपुर गांव के पास दो बाइक की हुई टक्कर, एक बाइक चालक का टूटा दाहिना पैर, पटना रेफर। हिलसा कोरामा पथ के योगीपुर गांव के पास दो बाइक की आपस में टक्कर हो गया, जिसमें एक बाइक चालक गंभीर रूप से जख्मी हो गए और उसका दाहिना पैर टूट गया।
आसपास के लोगों की मदद से आनन फानन में इलाज के लिए अनुमंडलीय अस्पताल हिलसा में लाकर भर्ती कराया गया। जख्मी की पहचान हिलसा थाना क्षेत्र के खड्डी लोदीपुर गांव निवासी सुनील प्रसाद के 28 वर्षीय पुत्र रविरंजन कुमार के रूप में किया गया। चिकित्सक के द्वारा प्राथमिक उपचार करने के बाद बेहतर इलाज के लिए पटना पीएमसीएच रेफर कर दिया। रविरंजन कुमार ने इलाज के दौरान बताया कि घरेलू सामग्री खरीदारी करने के लिए वह अपने बाइक से हिलसा आ रहे थे। इस दौरान यह घटना घटी।
कर गए थे।
किस स्थान पर?
वो जोगीपुर से थोड़ा सा आगे निकले थे।
जोगीपुर के पास हुआ है।
जी।
कौ, कौन ची वाला हमारा टक्कर?
ग्लैमर था।
दो बाइक के टक्कर हुआ।
जी। सर हम बहुत अपना साइड कट कर बहुत निकल रहे थे। उधर से तो बस बचाते बचाते ठोक दिया वो।
सुनते हैं नौवीं खबर।
नगरनौसा प्रखंड क्षेत्र के सुलेमान चक्र में नदी के पानी में मंगलवार को एक महिला डूब गई। आसपास के लोगों के मदद से आनन फानन में महिला को इलाज के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र नगरनौसा में ले जाया गया, जहां पर ड्यूटी पर तैनात चिकित्सक ने महिला को मृत घोषित कर दिया। महिला की पहचान राजीव पासवान के पत्नी मुन्नी देवी के रूप में किया गया। स्थानीय लोगों ने बताया कि कोलकाता में अपने परिवार के साथ महिला रहती है। वह वर्तमान में अपने गांव में आई हुई थी। जानकारी मिलते ही नगरनौसा थाना के थानाध्यक्ष दलबल के साथ में घटनास्थल पर पहुंचकर सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए बिहार शरीफ सदर अस्पताल भेज दिया।
सुनते हैं दसवीं खबर।
मंगलवार को खुदागंज थाना क्षेत्र के अर्जुन सरथुआ गांव निवासी तेज बलराम पांडे के पुत्र मिथिलेश कुमार पांडे के द्वारा हिलसा के एसडीओ प्रवीण कुमार को एक लिखित आवेदन दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि उनके विपक्षी के द्वारा खेत पर जबरन कब्जा कर लिया गया है। इस मामले का निष्पादन किया जाए। इस मामले को लेकर हिलसा के एसडीओ प्रवीण कुमार के द्वारा 126 की धारा के तहत कार्रवाई की गई है। गणेश पूजा के अवसर पर इस्लामपुर के सत्यागंज मोहल्ला में भक्ति जागरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसका विधिवत उद्घाटन जदयू के नेता सह पूर्व विधायक के पुत्र रुदल रंजन, भाजपा किसान मोर्चा के जिलाध्यक्ष महेंद्र सिंह यादव एवं प्रखंड जदयू के अध्यक्ष सह उप मुख्य पार्षद तनवीर आलम ने दीप प्रज्वलित कर किया गया, जहां एक से बढ़कर एक भक्ति जागरण में कार्यक्रम प्रस्तुत किया गया। इस दौरान कार्यक्रम में आपसी भाईचारा एवं समाज की समरसता, आपसी प्रेम दिखाई दिया। मौके पर बाल विद्या मंदिर के निर्देशक समाज सेवी जनार्दन शर्मा, भाजपा नेता विजय विश्वकर्मा, जदयू नेता विनय सिंह, वार्ड पार्षद प्रतिनिधि राजेश खन्ना, वार्ड पार्षद शिवशंकर कुमार उर्फ सुनील कुमार, जितेंद्र लाल इत्यादि मौजूद थे।
जो अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें।